जय श्री राम दोस्तों तो हम जा रहे हैं रायपुर से सीधा मुंबई और मैं पहुँच चुकी थी एयरपोर्ट पे। और एयरपोर्ट पे पहुँचने के बाद मुझे पता चला कि फ़्लाइट डिले हो गई है तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ खा लिया जाए और पी लिया जाए। तो मैंने मंगवाया था हॉट चॉकलेट कॉफ़ी और ये मुझे बेहद ही बेकार लगी मतलब बहुत ज़्यादा मीठा था। उसके बाद डिले हो गई थी फ़्लाइट तो उसके कारण हमें मिली थी कुछ कुकीज़। ये सारी चीज़ें खाने पीने के बाद भी मैं बोर हो रही थी। फिर फाइनली हमारी फ़्लाइट बोर्डिंग स्टार्ट हो गई और मैं फ़्लाइट में बैठ गई और सीधा मुंबई पहुँच गई। यहाँ आकर मुझे बहुत तेज़ भूख लगी थी तो मैंने इनको बोला कि दाल बना दो, ये मान नहीं रहे थे तो मैंने तो भाई काट दिया ज़ोर से मतलब दांत काट दिया और बोला कि मैं आपको खा जाऊँगी अगर दाल नहीं बनाई तो। तो यहाँ झगड़े की समाप्ति करते हुए उन्होंने भी कहा, पहले पेट पूजा, फिर बाकी काम दूजा। तो वो भी गए कि दाल तो आज मैं बना दूँगा, पर इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा? मैंने बोला, आप भी थोड़ा बहुत दाल रोटी खा लेना यार, जाओ और जाकर दाल बनाओ। बहुत मुश्किल से इन्हें मनाने के बाद ये बोले कि रेसिपी तो मुझे मोबाइल से ही देखनी पड़ेगी। और मैं बोल रही थी ओ माय गॉड, आज हम यूट्यूब वाला दाल खाकर देखते हैं, बीमार पड़ते हैं या क्या होते हैं। और यहाँ पर दाल की रेसिपी स्टार्ट हो गई थी और इनका दाल बनाना भी स्टार्ट हो गया था। क्या है, कढ़ाई में दाल बनाएँगे? नहीं नहीं, कुकर में ही बनाएँगे। सच बोले तो हमारा तो दिल धक धक कर रहा था, पता नहीं दाल बनेगी या दाल का रायता बनेगा या क्या बनेगा, इसे खाकर हमारी तबीयत ना ख़राब हो जाए। पर भरोसा तो है क्योंकि ये कभी कभी कुछ कुछ खाना बना लेते हैं। आतिश भी बोल रहा था कि अगर ये अच्छी बनी तो खाऊँगा, नहीं तो इनको पूरा खिला दूँगा। मैं बोली चलो मैं खा लूँगी क्योंकि प्यार करती हूँ तो शेफ़ ओ इंदौरी की खाने की तारीफ़ तो कर ही दूँगी। तो ये सबसे पहले इन्होंने डाला दाल, और दाल बन रही थी सिर्फ और सिर्फ पाँच लोगों के लिए, तो पाँच मुट्ठी तो दाल नहीं डालेंगे, चार मुट्ठी डालेंगे तो भी हो जाएगा। उसके बाद उस दाल को खूब अच्छे से धो लो क्योंकि आजकल दाल में बहुत सारे केमिकल्स रहते हैं जिससे आपको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है। तो दाल को ज़रूर धो लो, उसमें कीड़े मकोड़े जो भी रहेंगे वो सारी चीज़ें ऊपर आ जाएँगी। तो रॉबिन भी बता रहे थे कि देखो हमारे दाल में भी छोटे छोटे कीड़े आ गए हैं। तो मैंने बोला तो क्यों ना इस दाल को फेंक दिया जाए और दूसरा दाल मंगाया जाए। तो इन्होंने मुझे बोला हट पगली, इस दाल को अच्छी तरीके से धो देंगे तो सारे कीड़े ऊपर आ जाएँगे। और वैसा ही हुआ। फिर हमने अच्छे से दाल को चेक किया, सब ओके था। अब दाल बनाने की प्रक्रिया यहाँ से शुरू की जाती है। तो सबसे पहले इन्होंने बोला पानी ज़्यादा है, मुझे पानी कम चाहिए, और मैं बोल रही थी नहीं पानी ज़्यादा लो तभी जाके बनेगा अच्छे से। ये इस पे भी हमारी बहस हो गई। फिर बाद में मैंने इनकी ही बात मान ली क्योंकि हमेशा सही रहते हैं मोस्टली। एक चम्मच डाली नमक और एक चम्मच हल्दी बिल्कुल स्वाद अनुसार। फिर आप थोड़ा सा घी डाल सकते हैं इसमें, एक चम्मच घी और लौंग इलायची, ये सारी चीज़ें आपको दाल में डाल देनी है। और उसके बाद क्या करना है, दाल का रायता बनाकर खा जाना है। नहीं नहीं, उसके बाद दाल को हमने चढ़ा दिया गैस पर और उसे बनने दिया। बाकी की प्रक्रिया के सामान हम तैयार कर रहे थे, जैसे कि टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मेरी उम्मीदें कटती ही जा रही थी कि पता नहीं दाल कैसा बनेगा।
हम खा पाएँगे या नहीं खा पाएँगे। फिर काटा गया प्याज और प्याज काटते टाइम इनकी आँखों में बहुत आँसू आ रहे थे। मैंने कहा कि यार आपकी सास आपको प्यार करती है, इसलिए आँसू आ रहे हैं, उस पर ये हंसने लग गए, ये सब बकवास है। अब इनको बताओ ये सच है कि नहीं। अदरक और लहसुन को भी पीस कर इन्होंने डाल दिया क्योंकि पेस्ट नहीं था तो ऐसे ही डाल दिया। देखने में तो भाई टेस्टी लग रही है, वैसे मसाले वगैरह सब अच्छे से भून रहे हैं और मुझे अब धीरे धीरे लगने लग गया था कि टेस्ट अच्छा आएगा और दाल बनकर रेडी हो गई थी। इन्होंने चखना भी शुरू कर दिया था और सबसे पहले खुद ही चखा, मतलब मुझे खिला लेते या किसी और को खिला लेते, सबसे पहले खुद ही टेस्ट कर रहे हैं। क्या आप भी अपनी दाल खुद ही टेस्ट करते हैं, मतलब जो भी बनाते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना। यहाँ पर लकी को भी दाल टेस्ट करवाई गई और लकी ने जब टेस्ट करके बोला कि वाओ अच्छी है, इतने सारे लोगों से गुजरने के बाद मैंने उसे टेस्ट करा। अगर वो दाल टेस्टी नहीं होती तो मैं टेस्ट नहीं करती, नहीं ऐसा नहीं है, टेस्ट तो मैं कर ही लेती। और मैंने जब इस दाल को टेस्ट करा, भाई साहब दाल तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी, इसमें दही का फ्लेवर अलग से आ रहा था। फिर तुरंत हमने चावल और दाल निकाले सबके लिए और हम सबने भर पेट कर खाया। दाल बहुत लाजवाब बनी थी। ऐसे ही दाल आप भी बनाइए और अपने पति या पत्नी को खिलाइए, क्योंकि दिल का रास्ता पेट से होकर गुजरता है। तो रॉबिन ने तो मेरा दिल जीत लिया, वैसे ही आप भी जीत लो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में और मुझे जल्दी से फॉलो कर लो गाइस, क्योंकि इस चैनल पे डेली व्लॉग्स डालती हूँ मैं। और कमेंट में मुझे बताओ कि आगे और कौन से व्लॉग्स बनाए हम। तब तक के लिए bye bye, tata, take care. और ये देखो, ये मेरा स्वीट हार्ट है।